जेहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2021 में आई एक स्लाशर फिल्म फियर फार्म पार्ट टू के बारे में दोस्तों इसका फर्स पार्ट हम अल्रेडी एक्स्प्लेइन कर चुके हैं तो अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे अभी जाके देख लीजेगा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिंट कॉमेंट में मिल जाएगा इस फिल्म की कहानी भी बहुत अच्छी है जो कि आपको बेहत पसंद आएगी तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा फिल्म की स्टार्टिंग में हमें 15 साल पहले और हुमन स्किन वो इंग्रीडियन्ट है जिसे वो यूज करके उस क्रीम को बनाएंगे इस लड़की की स्किन बहुत ही अच्छी है जिससे वो अपनी क्रीम बनाएंगे और उनका बिजनस इससे बहुत ही ऊपर जा सकता है हर्शल उसे रोपने की कोशिश करता है और उससे क कहता है कि वो कितने मासुम लोगों को मारेंगे तो उसकी बीवी उससे कहती है कि उन्हें बस तीन चार लोग ही चाहिए होंगे जिनकी स्कीन अच्छी हो और वो उससे क्रीम बना सकें उसके बाद वो हर्शल को एक नाइफ देती है और उससे कहती है कि वो इस बंदे को जान से मार डाले तो हर्शल उस लड़िया गला काड़ देता है जिससे उसकी मौत हो जाती है ये करके वो बहुत रोता है तो उसकी बीवी उसे समालती है और उससे कहती है कि वो चिंता ना करें वो बहुत जल्द अमीर हो जाएंगे फिर हमें प्रेजेंट डे दिखाया जाता है जहा तो किलर जोकर अपने विक्टिम्स का ख्याल रख रहा होता है और बाहर बैटके वो अपना फोन चला रहा था तभी उसे अंदर से कुछ आवाज आती है तो वो अंदर देखता है जहांपे मैल लेटी होती है जिसकी स्किन उन लोगों ने निकाल ली थी उसे वहाँ पे उन्हें अपनी प्रोडक्शन बढ़ानी होगी तो अचल उससे कहता है कि वो अब और लोगों की जान नहीं ले सकते उसकी बेटी उसे समझाती है कि जो माँ चाहती थी वो उसे पूरा करना चाहती है इसलिए उन्हें और भी लोगों की जरूरत पड़ेगी और उनके में आ और सारे आदमी वो काम पे लगा देता है और वो बंधा अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागता है तो यह लड़की उसे पकड़ के उसे चाकू मार देती है जिससे वो जखमी हो जाता है लेकिन वो बंधा फिर भी नहीं रुकता और मेज से बाहर निकल जाता है जि इसने गेट खुला छोड़ दिया था वो गेट खुला पाती है तो वहाँ से बाहर निकलती है और देखती है कि वहाँ पे उसके जैसे कई सारे लोग मौजूद है जिनकी स्किन वो लोग यूज कर रहे हैं वो सभी को ऊठाती है और उन्हें इशारों में कहती है कि उन्हे यहां से निकलना होगा, क्योंकि उसने अपना गला काट लिया था और वो बोल नहीं पा रही थी, इदर फैमिली मीटिंग में हर्शल अपने बच्चे को बताता है कि उन्हें एक लाग से जादा ओर्डर मिले हैं, और उन्हें ये ओर्डर बहुती कम समय में कम्प्लीट करना ह इसी दें उन्हें जादा विक्टिम्स शही है, इदर ये से ये कपड़े पहन लेते हैं, और वहां से बाहर निकलने का फैसला करते हैं। है वो मेस के अंदर ही है, जिससे वो सभी अभी मेस के अंदर ही हैं और उन्हें यहां से बाहर निकलना होगा इस्दर हश्ल मीटिंग में बता रहा होता है कि वो और लोग हो कैसे बंधी बनाएंगे, लेकिन तभी उसकी नरू उस जोकर के छोटे साथ ही पे पड़ती है तो जोकर को डाटता है और उससे कहता है कि यहाँ पे फैमली मीटिंग चल रही है उसमें इस इंसान का क्या काम इस उनके जोकर उसे वहाँ से भगा देता है और उससे कहता है कि वो उनके विक्टिम्स को जाके देखे जब बंदा वहाँ पे जाता है तो देखता है कि सभी लोग वहाँ से भाग गए है और तुरन जाके जोकर के कान में सारी बात बताता है हर्शल उससे पूछता है कि आखिर क्या बात है तो जोकर उसे ये बात बताने में डर रहा होता है वो उससे जूट कहता है कि उससे ट्वालेट जाना है लेकिन हर्शल उसका जूट पकड़ लेता है और उससे पूछता है कि सच बात क्या है वो उसे बताता है कि सभी लोग वहाँ से भाग गए है ये सुनके वो सभी हैरान हो जाते हैं और उन सब को हंट करने का फैसला करते हैं अर्शल सब से कहता है कि वो जादा दूर नहीं जा पाएंगे वो मेज में ही होंगे और उन्हें पकड़ के वो लोग माल डालेंगे वो सभी को मेज में भेशता है उन्हें हंट करने के लिए और उस बेबी किलर को हंटर की बेटी कहती है कि वो यहीं पे उनका इंतजार करे क्योंकि मेज में बहुत खत्रा है और वो उनका सामना नहीं कर पाएगा वो विक्टिम्स मेज में भागते हैं और वहां से बाहर निकलने का रास्ता ढूंड रहे होते हैं तभी दूर उन्हें एक बोर्ट नजर आता है तो वो फैसला करते हैं कि वो सीधा उसकी तरफ जाएंगे क्योंकि अगर वो मेज के रास्ते पे चले तो शायद उन्हें कोई ना कोई कातिल मिल जाएगा वो सभी उस फील्ड के अंदर से होते हुए सीधा जाने लगते हैं लेकिन तभी एक लड़के का पैर बेर ट्राप में आ जाता है और उसका पैर कट जाता है ये देख के सभी लोग हैरान हो जाते हैं और उने पदा चलता है कि यहाँ जगे जगे बे ट्राप्स लगे हैं जिससे वो लोग फील्ड के अंदर से भी नहीं जा सकते वो उस लड़के की मदद करने की कोशिश करते हैं लेकिन वो ट्रैप नहीं खुलता जिसकी वएसे वो सभी उसे वहीं पर अकेला छोड़ के भाग जाते हैं उसके वाग उस वहाँ पर रास्ता ढूंडने लगते हैं लेकिन तब ही उनके आगे एक किलर आता है जो कि बाइक से उनका शिकार करने आया था उस किलर को देखके वो सभी डर जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं लेकिन उन्हें लगता है कि शायद उसके पास कोई उजार नहीं है तो वो उसका सामना कर सकती हैं जिसे उनके वो किलर अपना हतियार निकालता है जिसे देखके वो डर सरीया मिलता है तो वो मेज के अंदर छुपके उस किलर के आने का इंतजार करती है और जब वो किलर उसके सामने आता है तो वो सरीय को उसके गाड़ी के पहिये में गुसा देती है जिससे उसकी गाड़ी पलट जाती है और वो किलर बेहोश हो जाता है उसके बाद वो उसका हत करती हैं कि उससे वो यहां से बाहर निकलेंगी तभी चेंसॉल ये एक दूसरा गिलर वहां पे आता है जो उनको चेस करने लगता है लेकिन वो लड़किया बीच के मेज में से होके भाग निकलती है उस मेज में हर जगे ट्राप लगे हुए थे और जब एक लड़की आगे ब लगती है और उसका साथ एक और लड़की देती है जो कि उसके साथ चली जाती है इधर मेल के साथ वो तीन लड़किया होती है जो कि उससे पूछ रही थी कि अब वो आगे क्या करेंगे लेकिन तब ही एक लड़की के सर पे तीर लगता है जिससे उसकी मौत हो जाती है मेल से भाग निकलती है क्योंकि वो उससे लड़ने ही पा रही थी अशन अपनी बेटी को कॉल करता है और उससे पूछता है कि कितने लोग मारे गए हैं तो वो उससे बताती है कि अभी एकी लड़की मरी है और लड़का जिंदा बचा हुआ था जो कि बेर ट्राप में फस गया थ जिसे बेबी किलर वापस फैक्टरी में ले आया है उसका पिता उससे पूछता है कि आखिर वो लोग कहां तक पहुँचे थे तो वो उससे बताती है कि वो कौडरेंट 10 तक पहुँच गये थे जिसे उनके उसका पिता उससे कहता है कि अब वो जादा दूर नहीं है जाती है वो लड़की अपनी दोस्से कहती है कि वो जाली क्रोस करके वहां से निकले और वो जोकर को डिस्ट्राक्ट करेगी ताकि वो उसके पीछे आये तभी वो जोकर के आगे आ जाती है और उससे कहती है कि अगर उसमें दम है तो वो उससे पकड़ के दिखाए वो वहा पर आता है तो वो अपने पिता को इतला कर देता है कि दूसरी लड़की भी मर चुकी है जिदर भागते हुए मेल को वापस वो दोनों लड़किया मिल जाती है और वो उन्हें बताती है कि इस मैप में यहां से बाहर निकलने का रास्ता लिखा हुआ है लेकि यहां से बाहर न कि उसकी आंख में ठेर सारा खून है वो उसे बताती है कि वो घर जाए और पानी से इसको साफ कर ले और उसके बाद वापस आए हंटिंग करने के लिए इधर वो ब्लैक लड़की जो अगेले भाग रही होती है तो वो जोकर उसे पकड़ लेता है वो उसे एलेक्टरिक शौक देता है जिससे वो जमीन पे गड़ जाती है लेकिन तब ही वहाँ पे मेल और उसकी दोस्त आती है जो कि उस जोकर पे हमला कर देती है वहाँ पे वो सकेर करो भी आता है जिसका वो सामना करती है और मौका देखके मैलू सकेर्वरो का हधियार चुरा लेती है और उसके सर पे वार कर देती है जिससे उसकेर्वरो की वहीं पे मौत हो जाती है उसके बाद तो तीनो ड़किया वहाँ से भाग निकलती है और जोकर को देखके बहुत बुरा लगता है क्योंकि अब उसका तीसरा भाई भी मर चुका था वो अपनी बेहन को बुलाता है और उसे सारी बात बताता है और उसकी बेहन अपने पिता को बताती है कि उनका तीसरा बेटा मर चुका है जिसे उनके हरशल को बहुत गुस्सा आता है तो वो अपनी बेटी को कहता है कि वो सब को मार डाले उसकी बेटी जोकर से कहती है कि अब रिवेंज लेने का टाइम है तो वो किसी पे भी रहम ना करे और जो कोई भी उसे दिखे वो उसे मार डाले हर्शल भी उन लोगो को हंट करने के लिए मेज के अंदर जाने के लिए निकल जाता है और उसे देख के उसका पीछा करते हैं वो बेबी किलर भी वहाँ पे जाता है इज़रे तीनों लड़कियां देखने लगती हैं कि आखिरों किस साइट से बाहर निकलेंगी मेल उनसे कहती है कि वो एक लड़की को उपर करेंगी ताकि वो देख सके कि यहां से बाहर निकलने का रास्ता कहां पर है और जब वो लगों से उपर दिखाती है तो वो हर्शल को देखती है हर्शल उसे देख के कहता है कि वो उनको मारने के लिए आ रहा है और इस उनके वो तीनों लड़किया वहाँ से भागने लगती है अर्शल उनका पीछा गड़ता है लेकिन तब ही उन लड़कियों के आगे वो बेबी फेस के लार आ जाता है वो अर्शल से कहती है कि वो अपनी गन फैक दे वरना वो उसके बेटे को मार डालेंगी इस उनके रशल उनसे कहता है कि वो एक छोटा लड़का है जिसे कुछ नहीं पता कि यहाँ पे क्या चल रहा है वो बिल्कुल मासूम है तो वो उसे चोट ना पहुँचाएं वो अर्शल से वहाँ से बाहर निकलने का पता पूछती है तो वो उन्हें वहाँ से बाहर निकलने का पता बता देता है इस उनके मेल उसके बेटे को ट्राप पे धका दे देती है जिससे कि उसके पेट में तीर लग जाती है और उसकी मौत हो जाती है हरशल अपने बेटे को अपनी बाहों में मरता हुआ देखता है जिससे उसे बहुती गुस्सा आता है और वो सबका बदला लेने का सोचता है इधर मेल और उसकी दोस्त भागते हुए फिर से उसी जोकर की जगे पे पहुंचती है जहां वो देखती है कि वो जोकर अपने भाई की लाश के पास रो रहा है ये देख के वो फैसला करती है कि वो पीछे से उस पे हमला करेंगी और उसे मार डालेंगी लेकिन जब वो उसके पास जाती है तो मेल की दोस्त को एक तीर लगता है जिससे उसकी मौत हो जाती है ये देख के मैल समझ जाती है कि ये एक ट्रैप था और वहाँ से भाग निकलती है उस लड़की को मार के हर्शल की बेटी और जोकर बहुत ही खुश होते हैं और उसके बादों मैल के पीछे जाते हैं उसे मारने के लिए इधर वो ब्लैक लड़की उस मेज के एक्जिट पे पहुँचके वहाँ से बाहर निकल जाती है और उसे एक कैमबर वैन दिखती है जिसके अंदर एक आदमी से वो मदद मांगती है इधर मैल को भी रोट दिख जाता है और वो मेज से बाहर निकलने की कोशिश करती है लेकिन तब ही उसके सामने हरशल आ जाता है और उससे कहता है कि वो उसे जिन्दा नहीं छोड़ेगा वो पीछे से भागने की कोशिश करती है तो हरशल की बेटी वहाँ पे आ जाती है और उन दोनों की आपस में लड़ाई हो जाती है वो ब्लाक लड़की उस आदमी को सारी बात बताती है और उससे कहती है कि वो पुलिस को कॉल करे वो आदमी उससे कहता है कि वो चिन्ता ना करे वो यहाँ पे पूरी तरह सेफ है उसने दर्वाजे को बंद कर दिया है और इसके अंदर कोई भी नहीं आ सकता तब ही कोई उसका दर्वाजा खटखट आता है तो वो दर्वाजे को खोल देता है और तब ही वो रड़की देखती है कि वहाँ पे हर्शल है यानि वो आदमी भी उससे मिला हुआ था हर्शल अंदर आके उसे बंधी बना लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है इधर हर्शल की बेटी भी मेल को नॉग आउट कर देती है और उसे अपने साथ ले जाती है जब मेल की आंगे खुलती है तो वो अपने आपको बंधा पाती है और उसके साइड में उसके दो विक्टिम्स भी बंदे हुए थे अर्शल उन से कहता है कि उसने उनके आँख और मूश ठिच करवा दिये हैं ताकि वो लोग कुछ बोल और देख ना पाएं मेल के साथ उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि वो पहले से ही गूंगी है वो अपनी बेटी से कहता है कि वो मेल को उसका सीक्रट बताए तो उसकी बेटी मेल को बताती है कि वो लोग उनकी टांगे भी तोड़ने वाले हैं ताकि वो दुबारा यहां से भागने की कोशिश ना कर पाएं उसके बाद उसका कातिल भाई हतोड़े से उनकी टांग की हड़ियां तोड़ देता है जिसे देखके मैल रोने लगती है लेकिन वो कुछ बोल नहीं सकती थी अर्शल मैल के पास आता है और उससे कहता है कि उसकी वज़े से उसने अपने तीन बेटे खोए हैं लेकिन अब वो उससे नहीं छोड़ेगा क्योंकि वो उसकी जान लेकर रहेगा अर्शल की बेटी उससे कहती है कि वो इसे जान से नहीं मार सकते यथ कि इसकी सकिन सबसे रेयर है जिससे वो बहुत ज़ादा आमीर बन सकते है और माँ भी यही चाहती थी कि वो सबसे पहले अपने फार्म के लिए जी हैं अर्शलिस उनके उससे कहता है कि उसकी माँ भी इसी जिद की वज़े से मरी है और उसने अपने तीन बेटे खोए हैं तो वो बदला लेकर रहेगा वो चाकू निकाल के मेल के पेट में गुसा देता है जिससे उसकी मौत हो जाती है और उसके बाद वो अपने बच्चों से कहता है कि वो तैयार हो जाए नया स्टॉक लाने के लिए अगले दिन वो एक चाइनीज बिजनसमैन को बुलाता है और उसे इंट्रड्यूस कराता है अपने फार्म से वो उनसे कहता है कि इस मेज फार्म की वज़े से उसका बिजनस काफी बूमिंग पर है और वो चाहता है कि उनकी कंपनी उनके साथ कॉलाबोरेट करें ताकि चाइनीज लोग भी यहाँ पर आए और उनके मेज का लुप्ट उठा सकें इस सुनके वो चाइनीज कंपनी का मालिक उसका उफर एक्सेप्ट कर लेता है और इची के साथ ये मूवी खतम हो जाती है यहीं दोस्तो तीसरे पार्ट में वो लोग बिजनस को एक्सपैंड करेंगे और हो सकता है कि चाइनीज लोग यहाँ पर आए और वो लोग उन्हें हंट करें तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाएं नोटिफिकेशन के लिए दोस्तो रिसेंटली हमने दो लेटेस्ट मूवी एक्स्प्लेइन करी है जिसे आपने नहीं देखा तो आप उसे अभी जाके देख लीजिए तो दोस्तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद